Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं बिग Bearish Cycle की। कि Smallcap और Midcap में किस तरीके से Bearish Cycle जिसकी हम बात कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे, वो देखने को मिली। और risk management again very important. जब भी देखिए इस तरीके की सिचुएशन आती है, हम बार बार आपको एक चीज़ इसीलिए कहते हैं RIsk Management के बारे में, अब आपको उसका रियलाइजेशन होगा। क्यों? क्योंकि जब चीज़ें पॉजिटिव चल रही होती हैं तो उस चीज़ के बारे में जब कहते हैं तो उसका ज़्यादा असर होता नहीं है, लेकिन जब उसकी वैल्यू, जब उसकी ज़रूरत आ पड़ती है तब उसकी वैल्यू का पता लगता है। तो ज़रा समझते हैं और स्टॉक के माध्यम से कुछ सीखेंगे, समझेंगे काफ़ी डिटेल में RIsk Management के बारे में और Bearish Cycle को समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। ये प्राइस एक्शन की सीरीज आपके लिए है, इसको देखिए, समझिए, सीखिए और प्रैक्टिस जरूर कीजिए। मैं आपके सामने एग्जाम्पल लूंगा आज की डेट में Sheela Foam लिमिटेड का। आज की डेट में इसका शेयर प्राइस देखिए कहाँ पहुंच गया है कि नहीं है। ये वही स्टॉक है जिसको पिछले कुछ टाइम में हम चर्चा कर रहे थे कि ये अपनी एक बुलिश साइकिल स्टार्ट करके बैठा हुआ है 1100 1200 की रेंज में। देख रहे हो इस पार्ट को। अब मैं क्यों इस चीज़ की चर्चा कर रहा हूं आज की डेट में, आप देखिए ये स्टॉक Bearish Cycle में टर्न हुआ और आज कहां पहुंच चुका है। तो ये स्टॉक हमारा जो विषय है, चर्चा का विषय था RIsk Management का। तो RIsk Management का कुछ दिन पहले, अभी I think मार्च 6 को, एक हफ्ते पहले हमें इस स्टॉक में थोड़ा सा दयनीय स्थिति दिखी थी Bearish Cycle की। और Bearish Cycle की ये दयनीय स्थिति ऐसी आई थी कि आपके स्टॉप लॉसेस की तरफ भी ये जा रहा था, Bearish Cycle ऑलरेडी स्टार्ट हो गई थी। और ऐसे ही, यही नहीं बल्कि अनेक स्टॉक्स में ये Bearish Cycle जो बुलिश में थी वो बेरिश में टर्न हो चुकी है। लेकिन मैं आपको बार बार एक ही बात कहता हूं कि अगर आप कभी किसी स्टॉक में एग्जिट नहीं लेते हो तो वो आपके लॉस को बड़ा कर सकती है। तो ये बहुत ध्यान दें, क्योंकि जब भी हम यहाँ पे जिस प्राइस सेक्शन के बारे में बात करते हैं वहाँ पे हमारा मेजर गोल क्या होता है, हम एंट्री ले बुलिश साइकिल में। मान लो यहाँ पे 1170 या 1180 पे मैंने एंट्री लिया, 1180 पे एंट्री लिया और मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे डीप स्टॉप लॉस था मेरा, ये पॉइंट ऑलमोस्ट 1000 का, यानी कि 1180 रुपये का लॉस था, जो कि बड़ा लॉस है। यानी कि इससे पहले Bearish Cycle बन जाएगी तो निकल जाएंगे। तो ये दो इंपॉर्टेंट, या Bearish Cycle या ये लॉस। अब देखना, ध्यान से समझने की कोशिश करना है, यहाँ पे जिस पॉइंट की हम चर्चा करने वाले हैं वो ये है। अब स्टॉक में Bearish Cycle कब स्टार्ट हुई, ये जोन है, ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का लॉस था, 100 पॉइंट के लॉस पे आप निकल गए। देखिए जब एक बार किसी स्टॉक में Bearish Cycle स्टार्ट होती है तो उसको कई बार क्या होता है, प्राइस तो गिरता ही गिरता है, लेकिन कई बार प्राइस नहीं गिरता है, लेकिन वो वापस बुलिश साइकिल में टर्न होने में टाइम लगा सकती है, मतलब बहुत टाइम लगा सकती है। तो इसलिए यह जरूर ध्यान देना होता है कि अगर आपने बुलिश सोच के एंट्री ली है तो आपने एक RIsk Management जरूर लगाया होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है RIsk Management. सबसे पहले कभी भी किसी स्टॉक में एंट्री लेते हैं, मान लो आपने यहाँ पे 1180 पे एंट्री ली और आपका स्टॉप लॉस था ऑलमोस्ट क्या किस तरीके का स्टॉप लॉस था, ऑलमोस्ट मैं कहूँगा ये स्टॉप लॉस था आपका 1000 का। आपने कहा नहीं भाई मैं तो बड़ा रिस्क यहाँ पे ले सकता हूँ और मैं ऑलमोस्ट 180 पॉइंट का के आसपास का रिस्क लेने को तैयार हूँ। ठीक है, आपने ले लिया रिस्क। अब देखिए क्लोजिंग आपको कल ही मिल गई थी इससे नीचे की, तो आपने कहा मुझे निकलना है, है ना, तो कल ही आप इसमें निकल गए, आज सुबह यहाँ पे निकल गए आप। उसके बाद देखिए कितना बड़ा फॉल आया, है ना। ये फॉल और नीचे जा सकता है, ऐसा नहीं कि और नीचे नहीं जा सकता है, जा सकता है, और ऐसा नहीं कि और ऊपर नहीं आ सकता, आ सकता है कोई, लेकिन अब इसको बुलिश आने में टाइम लग सकता है, बुलिश साइकिल में टर्न होने में टाइम लग सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है अंडरस्टैंड कि जो आपने प्लान किया था, देखिए ये मानने में कोई हर्ज नहीं है, कई प्लान्स जो भी आपने प्लान किया अगर वो फेल हो गया तो उसके लिए आपने एक प्लान बना रखा है कि फेल हो जाएगा तो मैं क्या करूंगा, तो उसको एग्जीक्यूट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज वो अपने आपके लॉसेस को और बढ़ा कर सकता है। तो इसीलिए ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। प्रॉफिट एक बार को आप नहीं बुक करो लेकिन लॉस बुक करना बहुत जरूरी होता है। मैं यही कह रहा हूँ क्योंकि लॉसेस को, क्योंकि Smallcap और Midcap में अभी तो 10-10% 15-15% नीचे गिरे हैं आपके एंट्री पॉइंट से, लेकिन जब आप देखोगे आने वाले टाइम पे ये Smallcap और Midcap इतने नीचे गिर जाते हैं, कई बार ऐसी सिचुएशन आती है कि ये ऑलमोस्ट 80-90% तक भी गिरते हैं। इसीलिए RIsk Management बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान दें RIsk Management के ऊपर। तो बुलिश साइकिल की सोची थी, Bearish Cycle में, और पिछली बार की देखिए, पिछली बार Bearish Cycle स्टार्ट हुई थी 1400 1500 के जोन से, देखिए कितना टाइम ये रही, तो टाइम ज़्यादा भी रह सकती है, ऐसा नहीं कि ज़्यादा नहीं रह सकती, और जल्दी से वापस रिजेक्शन भी देखने को मिल सकता है। बट फिलहाल Bearish Cycle में है, तो Bearish Cycle में है तो जब भी आपका प्लान अगर थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से जब आप मंथली वीकली डेली में चलते हो तो डेली में Bearish Cycle स्टार्ट हो जाती है, तो मतलब एक रिस्की जोन आपका स्टार्ट हो चुका है। तो ये जरूर समझें, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। Bearish Cycle में कोई फ्रेश एंट्री नहीं, एंट्री लेंगे तो बुलिश साइकिल में हाँ जो आपने सोचा था वो प्लान अगर फेल हो गया RIsk Management, तो निकलना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसीलिए आपको कह रहा हूँ क्योंकि अगर ये सिचुएशन यहाँ से देखिए, जो बुलिश का प्लान था वो बेरिश में ही रहा और ये नीचे आ गया, और अगर ये इसी तरीके की Bearish Cycle में रहती है तो फिर देखिए गिरावट, अगर यहाँ पे स्टॉप लॉस मैं कहूँगा यहाँ पे सपोर्ट नहीं मिलता तो ये गिरावट कंटिन्यू होकर जहाँ से एकदम रैली आई थी वहीं तक जा सकती है। तो ये मार्केट का मैं कहूँगा कि ये एक काम है, उतार चढ़ाव ये मार्केट का काम है। देखिए अपॉर्चुनिटी ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे चेंज करके गियर चेंज करके ऊपर जाने की कोशिश करेगी, लेकिन देखिए है कि नहीं है किस डायरेक्शन में, तो मार्केट किसी भी डायरेक्शन में जा सकती है। इसीलिए हमेशा अपने RIsk Management वाली चीज़ों को हमेशा स्ट्रेंथ बिल्कुल देते रहना है और उनको एग्जीक्यूट, जब भी वो आपको लगता है कि हाँ आपका जो स्टॉप लॉस है वो लेवल आ चुका है तो घबराना नहीं है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है RIsk Management. क्योंकि आपकी कैपिटल देखिए अभी के टाइम पे जिस तरीके से पूरा जो है Midcap और Smallcap मैं कहूँगा ऑलमोस्ट 90% आप देखिए तो वहाँ पे एक बड़ी करेक्शन आपको पिछले 2-4 दिनों से, मैं कहूँगा 2-4 दिनों से तो कुछ ज़्यादा ही देखने को मिल रही होगी। लेकिन अब ऐसे और भी स्टॉक्स हैं जिसकी हम चर्चा कर रहे थे, बहुत सारे ढेर सारे स्टॉक्स हैं Midcap और Smallcap के, जिनमें आपने एंट्री ली होगी, अगर आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया होगा 30-40% के आसपास जाके भी, उनमें भी करेक्शंस आपको देखने को मिल रही होगी। और बहुत सारे स्टॉक्स में डेली टाइम फ्रेम पे Bearish Cycle स्टार्ट हो गई होगी। So this is really important कि भाई लॉस बुक करना भी इंपॉर्टेंट है। तो ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मार्केट की सिचुएशन जो जिस तरीके से साइकिल्स चल रही हैं, Bearish Cycle में है, ये यही नहीं बल्कि मैं आपको एक हफ्ते पहले यानी कि मार्च 5-6 के आसपास भी काफ़ी डिटेल में चर्चा कर रहे थे इस Bearish Cycle की कि इस तरीके की सिचुएशन आने वाले टाइम पे आएगी तो क्या करना है, निकलना है कि नहीं निकलना है। यही एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था और आज ये देखिए कहाँ तक ये पहुँच गए। अगर आपने पुराना 6 मार्च वाला वीडियो नहीं देखा तो इसको जरूर देखें, इससे आप बहुत कुछ सीखोगे। और मार्केट में यही सिचुएशन जो होती है, गिरावट वाली सिचुएशंस होती हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। हाँ, वापस मोमेंटम आना, क्योंकि मोमेंटम लॉस्ट बिल्कुल अगर आप देखो यहाँ पे देखोगे इवन वीकली टाइम फ्रेम पे बहुत सारी जगह पे आपको मोमेंटम लॉस्ट होता हुआ देखने को मिल रहा होगा। तो एंट्री मिलेगा, मौका मिलेगा, वापस मोमेंटम आएगा तभी एंट्री लेना है। और मोमेंटम नहीं है तो मोमेंटम नहीं होता ना, कई बार साइडवेज में बहुत लंबा टाइम खींचती है मार्केट, तो इसलिए मोमेंटम का होना जरूरी है। वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपने जरूर कुछ ना कुछ सीखा होगा RIsk Management के बारे में। और RIsk Management अब देखिए ढेर सारी लर्निंग आपको RIsk Management के बारे में मिलेगी। क्यों? क्योंकि मार्केट अब RIsk Management वाली जोन में जा रही है, इसलिए, है कि नहीं है। तो शेयर कीजिए, आप लाइक कीजिए और सीखते रहिए, प्रैक्टिस जरूर कीजिए। देखिए प्रैक्टिस ही आपको ऐसी सिचुएशंस को आपके माइंड में सेट करेगी, इसलिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। अब जैसे weekend exercise, day and exercise, इनको जब आप करते हो तो इससे प्रैक्टिस, इसको माइंड को इस तरीके की सिचुएशंस को भी से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। And thank you for watching the video.